हेलो फ्रेंड्स, मेरी yummy rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आलू, मटर और टमाटर की सूखी वाली सब्ज़ी बनाना शेयर करती हूँ, जो आप सुबह सुबह फटाफट बना के तैयार कर सकते हैं और बहुत इजी तरीके से न मसाले कूटने का टेंशन, न पीसने का टेंशन। तो आइए इसे बनाना शेयर करते हैं। तो इसके लिए हमने आलू,मटर, टमाटर, प्याज को इस तरह से चॉप करके ले लिया है। आलू को हमने उबाल लिया था 80 परसेंट, ये उबला हुआ आलू है, छील के चॉप करके ले लिया है। प्याज को भी चॉप किया है, टमाटर को भी चॉप किया है। कोई भी चीज़ हम इसे पीस के नहीं डालेंगे। कढ़ाई में तेल डालते हैं, जीरा, तेज़पत्ता और हींग डालेंगे इसके अंदर। जब जीरा ब्राउन हो जाएगा उसके बाद इसे बारी बारी से सारी चीज़ों को डालते हुए पकाएँगे और फटाफट पक के तैयार हो जाएगा। जीरा हमारा ब्राउन हो गया है तो इसमें दो लौंग हम डाल रहे हैं। लौंग का फ्लेवर तेल के अंदर आ जाएगा और बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनेगा। एक प्याज हम इसमें चॉप करके डाल रहे हैं। अब इसे पारदर्शी कर लेते हैं। जब हमारा प्याज पारदर्शी जितना पक जाए उसके बाद हम इसमें टमाटर को डालेंगे। तो एक बड़ा टमाटर हमने लिया है, उसे इसमें डाल देते हैं। टमाटर पीस बहुत बड़ा था, आप दो टमाटर भी ले सकते हैं या तीन टमाटर भी ले सकते हैं। थोड़ा टमाटर ज़्यादा होगा तो हमारी ग्रेवी अच्छा बनेगी। उसके बाद जब टमाटर थोड़ा सा गलने लग जाए उसके बाद हम इसमें आलू और मटर को डाल देंगे। अब इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसमें सबसे पहले हम नमक को ऐड करेंगे। नमक डालने से जो 80 परसेंट हमारा उबला हुआ आलू है वो भी पक जाएगा और मटर भी बिल्कुल नरम होके पक जाएगा। मटर उबाला हुआ नहीं है, ये केवल सॉफ्ट मटर है और छिला हुआ बस ताज़ा मटर है। तो इस तरह से इसे ढक ढक के पकाएंगे। तो दो मिनट हमने इसे ढका था लो फ्लेम पे। एक बार चलाएंगे, वापस फिर ढकेंगे, फिर दो मिनट हमने ढका था। अब देखिए बिल्कुल इस तरह का टमाटर हमारा गल के तैयार हो गया है और मटर पक के तैयार हो गया है। बहुत हल्का सा कम पका है लेकिन फुल पका हुआ मटर तैयार हुआ है। अब इसके अंदर हम मसाले डालेंगे जो बेसिक मसाले होते हैं, हल्दी, धनिया और मिर्ची पाउडर। मिर्ची पाउडर स्वाद अनुसार डालिए और इस तरह से इन मसालों को हम ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें हम एक चम्मच अदरक और लहसुन कूटा हुआ ऐड कर रहे हैं, सिंपल कूट के ऐड कर रहे हैं। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और वापस हम दो मिनट के लिए इसे ढकेंगे। तो इस तरह से इसे ढक देंगे, हमारा मसाला बहुत अच्छा पकेगा। दो मिनट ढकने से फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है। दो मिनट बाद हम इसे वापस चलाते हैं और देखिए इस तरह का हमारा ये सब्ज़ी तैयार होने लगा है। अब इसमें हम चिकन मसाला डाल रहे हैं। आप गरम मसाला के जगह पे चिकन मसाला या मीट मसाला भी कभी यूज करके देखिए, सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। इसमें हम हाफ कप पानी डाल रहे हैं। इससे हमारा जो आलू भी उबल जाएगा और बढ़िया, और मटर भी उबल जाएगा। अब इसे हम दो मिनट के लिए वापस ढके हैं लो फ्लेम पे और इस तरह से हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है।
सारे मसाले हमने डाल दिए, नमक डाल दिया है। अब इसमें धनिया पत्ता डालते हैं। तो धनिया पत्ता आप अपने श्रद्धा के अनुसार डालिए, थोड़ा ज़्यादा डालिएगा तो ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो इस तरह से हम इसमें धनिया पत्ता ऐड करते हैं, मिक्स करते हैं। एक दो मिनट का टाइम हम और देंगे, फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और बस ये हमारी सब्ज़ी तैयार होगी। आप एक बार मेरे तरह से बना के देखिए, पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए।